हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है, CBSE ने सैम्पल पेपर रिलीज़ कर दिया है Term 1 के लिए, ठीक है। तो आज हम लोग Maths का पेपर सॉल्व करेंगे स्टैंडर्ड वाला। चलिए सबसे पहले कुछ इंस्ट्रक्शन देख लेते हैं। टाइम अलाउड है 90 मिनट्स, डेढ़ घंटे का एग्जाम होगा, मैक्सिमम मार्क्स 40 मार्क्स का है, ठीक है। इंस्ट्रक्शंस कुछ है। नंबर 1, इस क्वेश्चन पेपर में तीन पार्ट्स है, A B C. Section A में 20 क्वेश्चन होंगे एक एक मार्क्स का, उसमें से आपको 16 अटेम्प्ट करना है। सेक्शन बी में भी 20 क्वेश्चन होगा, उसमें से भी 16 अटेम्प्ट करना है। और सेक्शन सी में टोटल 10 क्वेश्चन होंगे, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस, ठीक है। उस 10 क्वेश्चन में से आपको सिर्फ 8 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं। तो सेक्शन ए से 16, बी से 16, सी से 8, यानी 40 हो गया। कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी आपको सारा क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आना है, ठीक है। चलिए तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं यहाँ पे मैथमेटिक्स के लिए। तो हम रेकमेंड करेंगे कि जब भी आपको क्वेश्चन दिखे तो वीडियो को पॉज करके आप खुद से सॉल्व करने की कोशिश करें, उसके बाद आप मेरा एक्सप्लेनेशन को देख सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़रा टाइम वेस्ट ना करके। क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। सेक्शन ए, पता है हमें कि 20 क्वेश्चन होगा, इसमें से सिर्फ 16 अटेम्प्ट करना है, लेकिन हम यहाँ पे आपको सारा सॉल्व करके दिखाएंगे, ठीक है। लिखा है the ratio of LCM and HCF of least composite and least prime number is. Least composite, सबसे छोटा कंपोजिट नंबर क्या होता है? 1 2 3 4 5। 1 तो हमें पता है ना ही प्राइम है ना ही कंपोजिट है। 2 सबसे छोटा प्राइम नंबर है, तो ये लीस्ट प्राइम नंबर हमें 2 मिल गया। 3 भी प्राइम नंबर है। 4, 4 पहला कंपोजिट नंबर है, तो 4 सबसे छोटा कंपोजिट नंबर, यानी यहाँ पे 4 हो गया। एलसीएम निकालना है इन दोनों का, तो एलसीएम आएगा 4 और 2 का 4 ही आएगा। एचसीएफ निकालना है 4 और 2 का, तो 2 आएगा। तो 4 और 2 का रेशियो पूछा है, तो टू इज टू वन इसका आंसर होगा, यानी option number B right answer है, ठीक है। Question number 2, the value of k for which the lines this one and this one coincide. Lines तभी कोइंसाइड करते हैं जब a one by A two equal to B one by B two equal to C one by C two हो, यानी यहाँ पे five by fifteen equal to होना चाहिए सेवन बाई ट्वेंटी वन के, इक्वल टू होना चाहिए थ्री बाई के के, ठीक है। तो यहाँ से सॉल्व कर दीजिए, सेवन थ्री जा थ्री थ्री जा नाइन, के आ रहा है नाइन, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं। A girl walks 200 meter east, 150 meter north. Uh, distance of the girl from starting point. ये कैसे होगा देखिए, सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट की है, ईस्ट की तरफ 200 किलोमीटर जाती है, फिर नॉर्थ की तरफ 150, तो इन दोनों पॉइंट के बीच में डिस्टेंस निकालना है। तो ये राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है, हम यहाँ से पाइथागोरस थ्योरम ला के सॉल्व कर देंगे। 200 का स्क्वायर 4 और 2 जीरो है तो 4 जीरो हो गया। 15 का स्क्वायर 225 और 1 जीरो है तो 2 जीरो हो गया, दोनों को प्लस करेंगे और इसका स्क्वायर रूट ले लेंगे। 625 का स्क्वायर रूट 25 और 2 जीरो के लिए 1 जीरो, यानी 250 मीटर, ठीक है। चलिए 3 का हो गया बी। आते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे।
The length of diagonals of a rhombus are इतना इतना, the length of the altitude of rhombus. Rhombus पता है क्या होता है? इसका चारों साइड इक्वल होता है, लेकिन डायगोनल्स इक्वल नहीं होता है, ठीक है। लेकिन डायगोनल्स एक दूसरे को परपेंडिकुलर काटते हैं, ठीक है, जैसे कि बाइसेक्ट करते हैं। जैसे कि ये पूरा अगर डायगोनल कितना दिया हुआ है, 24 दिया हुआ है, तो ये 12 12 होगा, ये 12, ये 12, ठीक है। फिर उसी तरीके से ये पूरा डायगोनल 32 है तो ये 16 16 होगा। और ये एक राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म होता है, तो यहाँ पे हम हाइपोटेनियस निकाल देते हैं पाइथागोरस से। 12 का स्क्वायर 144, 16 का स्क्वायर 256, ऐड करते हैं तो 0 0 4, स्क्वायर रूट लेंगे तो 20, ठीक है। तो रोम्बस का जो एरिया होता है वो क्या होता है, half into product of diagonals, यानी 24 इंटू बत्तीस। और एक तरीके से और निकाल सकते हैं बेस इंटू ऑल्टीट्यूड, ठीक है। तो यहाँ से 2 से काटते हैं, ट्वेल्व जा, तो 12 into thirty two equal to base ही। अगर हम ये बेस माने तो ऑल्टीट्यूड क्या हो जाएगा, ये लाइन इसका ऑल्टीट्यूड हो जाएगा, ठीक है। ऑल्टीट्यूड निकालना है हमें, इसको एच लिखते हैं, और बेस यानी ये कितना है बेस, अभी हमने निकाला 20, चारों साइड इक्वल होता है, ये भी 20 होगा, 20। यहाँ से कैंसिल आउट कीजिए, टू टेन जा टू सिक्सटीन जा, तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू, कैरी सेवन वन नाइन, ठीक है, और एक जीरो है तो पॉइंट नाइनटीन पॉइंट टू इसका, यानी option number D right answer होगा, ठीक है, 4 का। आते हैं अगले क्वेश्चन 5 पे। टू फेयर कॉइन्स टॉस किया जाता है, probability of getting at the most one head. Sample space क्या होगा, दो कॉइन आप उछालेंगे तो क्या तो आपको हेड हेड मिल सकता है, या फिर हेड टेल मिल सकता है, या फिर टेल हेड मिल सकता है, या फिर टेल टेल मिल सकता है। एट मोस्ट वन हेड मतलब एक से ज़्यादा हेड नहीं होना चाहिए, तो एक से ज़्यादा हेड नहीं है, एक से ज़्यादा हेड नहीं है, एक से ज़्यादा हेड नहीं है। फेवरेबल आउटकम्स 3 है, टोटल आउटकम्स कितने हैं सैंपल स्पेस का 4, तो थ्री बाई फोर इसका आंसर है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। Question number 6, triangle A B C similar P Q R, A M P N altitude है दोनों के, ए बी स्क्वायर क्वेश्चन में दिया है A B square by P Q square equal to four by nine, तो यहाँ से A B by P Q निकाल सकते हैं, क्या होगा टू बाई थ्री, ठीक है, स्क्वायर रूट ले लिए। ए एम पी एन जो ऑल्टीट्यूड है उसका रेशियो फाइंड करना है, तो ऑल्टीट्यूड का भी रेशियो साइड के रेशियो के इक्वल ही होता है, टू इस टू थ्री ही इसका आंसर होगा, ठीक है। ऑल्टीट्यूड हो पेरीमीटर हो सबका रेशियो सेम होता है, साइड्स के रेशियो के प्रोपोर्शन होता है, ठीक है। तो 6 का हो गया डी। आते हैं 7 पे, two sine square beta minus cos square beta two. Trigonometry का क्वेश्चन आपको दिखेगा तो और एंगल्स दिया होता है, वैल्यू पुट करके सॉल्व करना ज़्यादा ईजी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे 2 है, मतलब 2 साइन के साथ है, तो साइन का कौन सा वैल्यू 1 देता है, तभी तो 2 आएगा। तो यहाँ पे हम अगर बीटा इक्वल टू ऑप्शन से जाए, अगर हम बीटा का जगह 0 डाल दें तो two into zero minus ठीक है, माइनस कॉस जीरो यानी वन, तो ये तो टू नहीं देगा, ये आंसर नहीं होगा। नाइन्टी अगर डालते हैं तो टू इंटू साइन नाइन्टी यानी वन माइनस कॉस नाइन्टी यानी जीरो, तो ये टू सॉल्व हो जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। एक तरीका तो ये है, और नहीं तो हम इसको आइडेंटिटी लगा के भी सॉल्व कर सकते हैं। Two sine square beta minus cos square beta की जगह पे one minus sine square beta लिख सकते हैं, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है, यहाँ से सॉल्व करेंगे टू और यहाँ पे हो जाएगा प्लस साइन, मतलब three sine square beta minus one उधर भेज देंगे तो थ्री हो जाएगा, three three cancel out one, इसका मतलब साइन बीटा वन होगा, square root of one one minus one नहीं लेंगे, ठीक है, क्योंकि एक्यूट एंगल्स पे काम करते हैं। तो वन को लिख सकते हैं हम यहाँ पे साइन नाइन्टी, यानी बीटा जो है वो क्या किसके बराबर होगा, नाइन्टी के, ऐसे भी कर सकते हैं, ठीक है। Eight, prime factors of the denominator of the rational number with decimal expansion इतना, किसी नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन इतना है तो हमें दिख रहा है ये टर्मिनेटिंग है, इसका मतलब इसका जो डिनोमिनेटर होगा वो जरूर टू इंटू फाइव इस फॉर्म में होगा, ठीक है। तो उसमें प्राइम फैक्टर्स कौन सा है, टू है और फाइव है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नाइन, दो लाइन्स है, एक है x इक्वल टू ए और एक है y इक्वल टू बी, ये दोनों कैसे हैं, तो x इक्वल टू ए का जब लाइन बनाएंगे, x इक्वल टू ए मतलब ऐसा कुछ लाइन बनेगा, ठीक है, ये x एक्सिस है और ये y एक्सिस है। Y इक्वल टू बी का लाइन बनाएंगे तो कुछ ऐसा बनेगा, तो ये दोनों लाइन ही यहाँ पे कट कर रहे हैं, ठीक है, तो इंटरसेक्टिंग है ये, option number A. Ten, distance of point ये फ्रॉम ओरिजिन, ओरिजिन से डिस्टेंस निकालने के लिए इसी का स्क्वायर इसी का स्क्वायर, तो पच्चीस और छत्तीस यानी इकसठ और उसका स्क्वायर रूट, तो रूट सिक्सटी वन ये डी आंसर इसका होगा, ठीक है। Question number eleven, A square इतना है देन ए इज, तो ए का वैल्यू लेंगे तो रूट ट्वेंटी वन और नीचे फाइव आ जाएगा, तो रूट में फंसा है यानी ये इरेशनल नंबर है, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे, ट्वेल्व पे। एलसीएम एचसीएफ दिया है, एक्स पूछा है, तो हमें पता है x into eighteen equal to LCM into HCF होगा, यहाँ से सॉल्व कर देंगे x इक्वल टू फोर आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। ये सब इजी क्वेश्चन है तो इसलिए थोड़ा तेजी से कर रहे हैं, आप आराम से पहले वीडियो पॉज करके आराम से करने की कोशिश करेंगे। Thirteen, triangle A B C right angle है बी पे, तो एक ट्रायंगल बना लेते हैं, बी पे है नाइन्टी डिग्री, तो ए और सी कहीं पे भी दे देते हैं। टेन ए रूट थ्री है, टेन ए, ठीक है, ये रूट थ्री है, ठीक है। तो यहाँ पे बोल सकते हैं टेन ए का कौन सा वैल्यू किस एंगल पे रूट थ्री होता है, तो आप बोलेंगे सिक्सटी डिग्री पे, तो ए का वैल्यू हो गया सिक्सटी डिग्री यहाँ पे। एक तरीका तो ये है, या फिर हम टेन ए इक्वल टू क्या पी बाई एच मान सकते हैं इसको। तो ये अगर ए है, एक काम करते हैं तो चेंज कर देते हैं, थोड़ा ईजी होगा, इधर सी देते हैं इधर ए देते हैं, ठीक है।
तो रूट थ्री मतलब परपेंडिकुलर बाई वन है यहाँ पे बोल सकते हैं, तो बेस हो गया वन, इसको निकाल लेंगे रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर और रूट, तो टू आ जाएगा ये। इस तरीके से भी कर सकते हैं। अब हमें इसका चाहिए कॉस ए, कॉस ए क्या होता है बी बाई एच यानी one by two. Cos C यहाँ पे B by H root three by two, ठीक है, minus sine A, sine A होता है पी बाई एच यानी root three by two. Sine C, sine C ये है, इसके लिए पी ये है, पी बाई एच यानी वन बाई टू। तो ये दोनों सेम नंबर है, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जीरो आ जाएगा, ठीक है। Option number B right answer है। ऐसे भी कर सकते हैं या फिर एंगल्स सिक्सटी आ गया तो कॉस सिक्सटी का वैल्यू कितना होता है वन बाई टू, और ये अगर सिक्सटी आया है तो ये एंगल कितना होगा थर्टी डिग्री होगा, ठीक है। तो cos thirty degree root three by two ऐसे भी मान के कर सकते थे। साइन ए यानी साइन सिक्सटी डिग्री कितना होगा रूट थ्री बाई टू, और साइन सी यानी साइन थर्टी यानी वन बाई टू, ऐसे भी करते तो जीरो आता है, ठीक है। Number fourteen, angles of triangle A B C are in the ratio ये रेस्पेक्टिवली। तो जब भी रेशियो रहता है तो हम एक्स में मानते हैं, let the angles be x, दूसरा एंगल भी एक्स और तीसरा एंगल टू एक्स, और सम ऑफ एंगल्स कितना होता है वन एटी। यहाँ से एक्स के लिए सॉल्व करेंगे तो आएगा फोर्टी फाइव डिग्री, यानी एंगल्स क्या क्या हो गया फोर्टी फाइव, ये भी फोर्टी फाइव और ये फोर्टी फाइव इंटू टू यानी नाइन्टी डिग्री। ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये नाइन्टी है और बाकी दोनों फोर्टी फाइव और ये भी forty five. The largest angle being C, ठीक है, जो सबसे बड़ा एंगल यानी नाइन्टी है वो सी है, तो बच गया क्या ए और बी ये होंगे। द वैल्यू ऑफ ये सब sec A by cosec B, इसका वैल्यू निकालना है, तो चलिए निकाल देते हैं। सेक ए, सेक मतलब सेक फोर्टी फाइव मतलब रूट टू होगा इसका, ठीक है। कोसेक बी यानी कोसेक फोर्टी फाइव ये भी हो गया root two. Tan A, tan A तो वन होता है टेन फोर्टी फाइव, और कॉट बी ये भी कॉट फोर्टी फाइव भी वन होता है। Cancel out one, one minus one zero आएगा इसका आंसर, ठीक है, ए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे आ जाते हैं। The number of revolutions made by a circular wheel of radius इतना in rolling a distance of इतना। तो number of revolution N equal to क्या होता है डिस्टेंस बाई सर्कमफेरेंस। डिस्टेंस कितना जाना है 176 मीटर में है। सरकमफेरेंस यानी टू इंटू पाई, यानी पाई का वैल्यू डाल देते हैं एक ही बार, two into twenty two by seven into R, radius कितना है जीरो पॉइंट सेवन, तो सेवन लिखते हैं, नीचे टेन ले लेते हैं, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं और ये भी मीटर में है, ठीक है। तो काटा जाए, ये सेवन सेवन कट गया, ये टेन को हटाते हैं, ऊपर डाल देते हैं, टू से इसको काटते हैं, टू एट जा एट जा और ट्वेंटी टू फोर जा कट गया, तो फोर टेन जा फोर्टी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। चलिए आगे मूव करें सिक्सटीन पे।
Triangle A B C such that A B दिया है, बी सी दिया है, सी ए, तीनों साइड का लेंथ दे दिया है, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है। And E F, E F का वैल्यू फोर दिया हुआ है, पेरीमीटर ऑफ डी ई एफ, ठीक है। तो देखिए हमें पता है पेरीमीटर का रेशियो और साइड्स का रेशियो इक्वल होता है, तो perimeter of A B C, perimeter of A B C by perimeter of D E F equal to sides के लेंथ के इक्वल होगा। तो यहाँ पे ई एफ दिया है, ठीक है, तो ई एफ हम यहाँ पे लिखते हैं, और इस ट्रायंगल के लिए क्या लिखना होगा, अगर हम इसके लिए ई एफ लिखें तो इसके लिए बी सी लिखना होगा, ठीक है। तो ए बी सी का पेरीमीटर कितना है, तीन प्लस दो पाँच और साढ़े सात, seven point five. D E F का पेरीमीटर निकालना है, बी सी कितना दिया है, टू दिया है, ई एफ भी कितना दिया है, फोर। ये टू जा कटा, टू क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, पंद्रह आ जाएगा इसका answer. Option number B right answer हो रहा है। Question number seventeen, in the figure D E parallel B C है, ठीक है, ए डी थ्री दिया हुआ है, यहाँ पे थ्री लिख देते हैं, बी डी फोर दिया है, ठीक है, बी सी फोर्टीन दिया है, डी ई पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें सिमिलरिटी का कॉन्सेप्ट यूज कर, करके सवाल करना होगा। हमें पता है ट्रायंगल ए डी ई जो छोटा वाला ट्रायंगल है वो सिमिलर होगा किसके, बड़े वाले ट्रायंगल से। कैसे सिमिलर होगा, angle A angle A common, ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल है, पैरेलल था ये भी इक्वल, ठीक है। तो एंगल एंगल क्राइटेरिया से सिमिलर हो रहा है, यानी साइड्स का रेशियो इक्वल होगा, तो हम बोल सकते हैं A D, directly value put करके करते हैं, छोटे वाले ट्रायंगल का एक साइड थ्री लेते हैं, तो बड़े वाले ट्रायंगल से क्या लेना पड़ेगा, एक side three plus four seven लेना पड़ेगा। फिर छोटे वाले ट्रायंगल से एक साइड अगर हम एक्स लेते हैं तो बड़े वाले ट्रायंगल से क्या लेना पड़ेगा, फोर्टीन लेना पड़ेगा। यहाँ से सॉल्व कर दीजिए, सेवन टू जा तो एक्स आता है थ्री टू जा सिक्स, यानी ऑप्शन नंबर बी। समझे कि नहीं समझे? चलिए एटीन, काफ़ी इजी क्वेश्चन है एटीन और काफ़ी फेमस क्वेश्चन। टेन बीटा का वैल्यू बताइए क्या होगा, तो आप बोलेंगे थ्री बाई फोर होगा। यहाँ पे इस इक्वेशन में आप चाहे तो यहाँ पे ट्रायंगल बना के सॉल्व कर सकते हैं। ये अगर बीटा है तो टेन बीटा यानी थ्री, ये फोर, थ्री फोर तो ये होता है फाइव, तो four into sine beta, sine beta यानी three by five minus three cos beta यानी फोर बाई फाइव, नीचे जाएगा, फिर क्या होगा, अब देखिए यहाँ पे ये कितना मिल रहा है ट्वेल्व बाई फाइव, ये भी मिल रहा है ट्वेल्व बाई फाइव, ऊपर में जीरो आएगा, मतलब पूरा ही जीरो आएगा इसका आंसर, नीचे का लिखने का जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। समझे कि नहीं समझे? एक तरीका तो ये है, नहीं तो हम यहाँ पे टेन, टेन कैसे बनाएंगे, यहाँ पे ऊपर नीचे हम क्या कर सकते थे, कॉस से डिवाइड कर सकते थे, तो यहाँ पे फोर टेन बीटा मिलता minus three, four tan beta plus three, ठीक है, तो टेन बीटा का वैल्यू पुट कर देते, सॉल्व हो जाता, उसमें भी जीरो ही आता है आंसर।
Question number 19, one equation of a pair of dependent linear equation is इतना, सेकंड इक्वेशन कैन बी। डिपेंडेंट है यानी यहाँ पे इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन यानी कोइंसिडेंट लाइंस है, यानी A one by A two जो है वो इक्वल टू होना चाहिए B one by B two के, और ये इक्वल टू होना चाहिए C one by C two के, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन वाइज जाना पड़ेगा, तो माइनस फाइव बाई इसका अगर चेक करें टेन कितना आता है, माइनस हाफ, फिर सेवन बाई फोर्टीन कितना आएगा, वन बाई टू, तो इक्वल नहीं आ रहा है, तो ये तो आंसर नहीं होगा, ठीक है। बी पे अगर जाए तो माइनस फाइव माइनस टेन यानी वन बाई टू, फिर है सेवन और माइनस फोर्टीन तो यहाँ पे आएगा माइनस वन बाई टू, फिर से इक्वल नहीं आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा। सी चेक करते हैं, माइनस फाइव माइनस टेन यानी हाफ, सेवन बाई फोर्टीन ये भी हाफ, चलिए ठीक है, और इधर है टू और इधर माइनस फोर होगा, इधर भेजेंगे तो, या फिर ये टू को इधर बुलाएंगे तो माइनस टू यानी ये माइनस हाफ दे रहा होगा, तो ये नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। Minus, minus five by ten यानी माइनस हाफ, फिर सेवन बाई माइनस फोर्टीन ये भी माइनस हाफ, और फिर उधर है टू बाई माइनस फोर ये भी माइनस हाफ, ठीक है, इक्वल आ रहा है सब, तो ये होगा डिपेंडेंट, ठीक है। Question number 20, a letter of English alphabet is chosen at random. Total English alphabet कितने होते हैं, 26, इसमें से कुछ लेटर्स उठाया जा रहा है। What is the probability that it is a letter of the word mathematics? क्या प्रोबेबिलिटी है कि 26 में से जो लेटर उठाए वो इनमें से कोई एक लेटर होगा? तो प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, number of favourable outcomes divide by total number of outcomes. Total कितना है 26, उसमें से क्या क्या उठाने का चांस है, क्या तो हम एम उठा सकते हैं, नहीं तो ए, नहीं तो टी, नहीं तो एच, नहीं तो ई। एम तो हो गया, ए भी हो गया, टी भी हो गया, क्या तो आई उठा सकते हैं, नहीं तो सी उठा सकते हैं, नहीं तो एस उठा सकते हैं। तो 1 2 3 4 5 6 7 8, कैंसिल आउट कीजिए, टू फोर जा, टू थर्टीन जा, और कटेगा नहीं कटेगा, तो फोर बाई थर्टी यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। चलिए तो सेक्शन ए हो गया 20 क्वेश्चंस। अब आ जाते हैं सेक्शन बी में, इसमें भी 20 क्वेश्चन है, एक मार्क्स का 16 अटेम्प्ट करना है, लेकिन हम 20 सॉल्व करके दिखाएंगे। If sum of two numbers is इतना, देयर एच सी एफ इज इतना, then the possible number of pairs of such numbers are. जब भी एच सी एफ दिया है तो हम मानते हैं let the numbers be 81 A और दूसरा नंबर होगा 81 बी, ठीक है, जहाँ पे ए और बी में और कुछ कॉमन नहीं होगा, दोनों को प्राइम होंगे, ठीक है। अब देखिए दोनों का सम जो है, दोनों का सम वो दिया हुआ है 1215, यानी यहाँ पे अगर हम ए प्लस बी निकाले 81 कॉमन लेकर और वहाँ पे काटे तो 15 आएगा ये, ठीक है।
तो ए और बी का कौन सा कौन सा वैल्यू हो सकता है? क्या तो हम ए इक्वल टू वन ले सकते हैं और बी इक्वल टू फोर्टीन, तब फिफ्टीन आ जाएगा। या फिर ए टू ले सकते हैं, बी थर्टीन ले सकते हैं, three twelve four eleven five ten six nine seven eight eight seven. अब यहाँ से रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगा, यही लास्ट था, ठीक है। और ए और बी का खास बात क्या है कि दोनों को प्राइम, आपस में कटने नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक पेयर, ये हो जाएगा एक पेयर, ये नहीं होगा क्योंकि थ्री ट्वेल्व कट जाएगा, ये हो जाएगा एक पेयर, ये नहीं होगा, ये बताइए होगा कि नहीं होगा? नहीं होगा, ये होगा। टोटल एक दो तीन चार पेयर पॉसिबल है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। Twenty two, given below is the graph representing two linear equations by lines A B and C D. दिख रहा है आपको ए बी, ये रहा ए बी और सी डी, ये दो लाइन्स है। What is the area of the triangle formed by these two lines and the line x equal to zero? X equal to zero line कौन सा होता है? ये होता है या फिर ये होता है? तो x equal to zero यानी ये y axis है, तो ये लाइन और दो दिया हुआ लाइन से जो ट्रायंगल बन रहा है वो ये ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है। इसका एरिया बताना है। तो एरिया क्या होता है? Half into base into height. तो इसका बेस का लेंथ कितना है? One two three four five six, six हो गया बेस। हाइट कितना है? तो वन टू, तो आंसर आ जाएगा सिक्स स्क्वायर यूनिट्स, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर है। अगर यहाँ पे y इक्वल टू जीरो बोला रहा था क्वेश्चन में, तो हम ये ट्रायंगल ले रहे होते और इसका एरिया निकालते हैं हाफ। इस केस में बेस कितना है? वन टू थ्री, हाइट कितना है? वन टू, तो इस केस में एरिया आ रहा था थ्री, ठीक है। चलिए ट्वेंटी थ्री, बहुत फेमस क्वेश्चन है ये। टेन ए कॉट ए टू दिया है तो ऑलवेज अल, मतलब अल्फा है ये, ऑलवेज अल्फा फोर्टी फाइव डिग्री होता है। तो टेन अल्फा फिर से फोर्टी फाइव यानी वन का पावर ट्वेंटी, कॉट फोर्टी फाइव यानी वन का पावर ट्वेंटी, वन प्लस वन कितना आएगा? टू आंसर आएगा ये, ठीक है। बहुत फेमस क्वेश्चन, आप याद करके रखिए इस सवाल को, यही क्वेश्चन पूछा जाएगा। भले ही एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ पे पावर चेंज कर देंगे, फोर्टी फोर्टी पावर भी देंगे तब भी आंसर टू ही आएगा, ठीक है, क्योंकि वन का पावर है वो। ट्वेंटी फोर, इफ इतना इक्वल टू इतना दिया है, इतना इक्वल टू इतना, देन एक्स प्लस वाई। दो इक्वेशन है आपके पास, two one seven x plus one three one y equal to nine one three, फिर यहाँ पे है one three one x plus two one seven y equal to यहाँ पे दिया है एट हंड्रेड ट्वेंटी सेवन। हमें दोनों का बीच में प्लस साइन दिख रहा है तो दोनों को हम प्लस करते हैं।
तो इसको प्लस करेंगे seven one eight three one four three x, यहाँ पे प्लस करेंगे तो एट फोर थ्री वाई, इसको प्लस करते हैं टेन थ्री फोर और यहाँ पे नाइन और eight seventeen. Three four eight common लेंगे, x plus y equal to तो one seven four zero by three four eight, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन वाइज जाते हैं, यहाँ पे एट है, एट में क्या मल्टीप्लाई करें कि जीरो दे, क्योंकि लास्ट में हमें जीरो चाहिए, तो एट फाइव जा फोर्टी, देखते हैं फाइव से मल्टीप्लाई करके उतना आता है कि नहीं। कैरी फोर, ट्वेंटी फोर का फोर, कैरी टू, फाइव थ्री जा फिफ्टीन टू सेवनटीन, हाँ तो इसका मतलब ये फाइव जा कट जाएगा, ठीक है। ऐसे ऑप्शन से गए हम, तो एक्स प्लस वाई आ रहा है फाइव। अगर यहाँ पे क्वेश्चन में माइनस पूछा रहा था तो हम दोनों को सब्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। और अगर क्वेश्चन में पूछा रहा था कि find the value of x and y, तो एक बार हम x प्लस वाई निकालते, फिर एक बार x माइनस वाई निकालते, अब इसको आसानी से सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है, दोनों को प्लस करके। चाहते तो हम इसको और भी कई सारा मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन चूंकि इतना बड़ा बड़ा नंबर्स हैं कि आप बहुत थक जाएंगे इसको करते करते और हाई चांसेस है कि आप गलत कर दें, ठीक है। इसलिए इस क्वेश्चन में अगर एक्स और वाई निकालने के लिए बोला जाता तो हम इसी मेथड को फॉलो करते, पहले एक्स प्लस वाई निकालते, फिर एक्स माइनस वाई निकालते, फिर सॉल्व करते, ठीक है। देखिए यहाँ पे छोटा छोटा इक्वेशन आ जाता है, ये दो इक्वेशन। आगे मूव करें ट्वेंटी फाइव पे, LCM of two prime numbers इतना दिया है, तो जो दो प्राइम नंबर का एलसीएम क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स ही होता है, तो p into q equal to two two one दिया है, फाइंड द वैल्यू ऑफ इतना, ठीक है। तो टू टू वन किसका टेबल में आता है, आ, वन का टेबल प्राइम नंबर से चेक करते जाइए क्योंकि प्राइम नंबर से देना है। टू तो नहीं होगा, थ्री से जा रहा है क्या, नहीं जा रहा है, फोर फाइव सिक्स सेवन से जाएगा ये, नहीं सेवन से भी नहीं जा रहा है, एट नाइन टेन इलेवन से जाएगा क्या, नहीं, ट्वेल्व थर्टीन, थर्टीन से जाएगा क्या, थर्टीन वन जा थर्टीन और नाइन्टी वन, हाँ थर्टीन से जा रहा है, थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन, तो यही दो प्राइम नंबर हमें मिल गया, ठीक है। जो बड़ा वाला है वो पी है, तो पी हो गया सेवनटीन, क्यू हो गया थर्टीन, निकालना है थ्री पी यानी three into seventeen minus thirteen, fifty one minus thirteen कितना आएगा ये, इलेवन में से थ्री गया तो एट और यहाँ पे आएगा three, thirty eight, option number C इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। ट्वेंटी फाइव का C. Twenty six, A card is, card is drawn from a well-shuffled deck of cards. What is the probability that the card drawn is neither a king nor a queen? Total card कितने? 52, ठीक है। उसमें से किंग, किंग कितने होते हैं? चार, क्वीन भी कितने होते हैं? चार। तो आपको ये दो नहीं उठाने हैं, तो बचे हुए कितने उठाने हैं आपको? 54 में से 52 में से और ये 4 और ये 4 हटा दीजिए, यानी 44 आपको उठाने हैं, ठीक है। कैंसिल आउट कीजिए इसको 2 का टेबल से, टू ट्वेंटी टू जा two twenty six, two eleven, two thirteen, तो eleven by thirteen option number A इसका आंसर है।
Twenty seven, two fair dice are rolled simultaneously. जब भी आपको ये स्टेटमेंट दिखे ना, दो ठो डाइस एक बार में फेंका जा रहा है, तो आप ये स्टेटमेंट याद कर लेंगे, ठीक है। दो डाइस फेंकने से ये सब आउटकम्स निकल सकता है, ठीक है। और टोटल कितने हो गए ये, छः कॉलम है, छः रो है, यानी छत्तीस आउटकम्स है यहाँ पे, थर्टी सिक्स। तो क्वेश्चन में आगे बोला है the probability that five will come up at least once, कम से कम एक बार फाइव आए, इसका चांस क्या है। तो टोटल तो थर्टी सिक्स पता है हमें। तो ऐसे तो ऐसे कौन से कौन से आउटकम है इस इमेज में देखिए आप, जहाँ पे फाइव कम से कम एक बार आ रहा है। तो आउटकम क्या क्या हो सकता है, क्या तो वन कॉमा फाइव आ जाए, या फिर टू कॉमा फाइव आ जाए, या फिर थ्री कॉमा फाइव आ जाए, फोर कॉमा फाइव आ जाए, फाइव कॉमा फाइव आ जाए, या फिर सिक्स कॉमा फाइव आ जाए, ऐसा हो सकता है। या फिर पहले डाइस में फाइव आने लगे, five comma one, five comma two, five comma three, five comma four, five comma five नहीं लेंगे क्योंकि एक बार हो चुका है, और एक होगा फाइव कॉमा सिक्स। यही सब आउटकम्स आ सकता है जहाँ पे कम से कम एक बार फाइव है, और तो कहीं फाइव नहीं मिलेगा। तो कितने हैं टोटल, एक दो तीन चार पाँच छः, और यहाँ पे पाँच, ग्यारह। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। Twenty, one plus sine square A, A नहीं है अल्फा है, equal to three sine alpha cos alpha दिया हुआ है। Then the values of cot alpha are. तो अगर आप ऑप्शन देखें ध्यान से तो दो दो वैल्यू दिया है कॉट अल्फा का, यानी जरूर ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन के सॉल्व हुआ होगा, ठीक है। चलिए इसको करना स्टार्ट करते हैं। तो वन को आइडेंटिटी लगा दीजिए, sine square alpha plus cos square alpha plus sine square alpha minus three sine alpha cos alpha equal to zero. थोड़ा सजा के लिखते हैं, यहाँ पे कितना हो गया, two sine square alpha minus, बीच में दोनों को मिला के लिखते हैं साइन अल्फा कॉस अल्फा, और ये जो कॉस स्क्वायर अल्फा था इसको लास्ट में लिख देते हैं प्लस कॉस स्क्वायर अल्फा, ठीक है। अब बीच वाले को थोड़ा तोड़ देते हैं, टू है यहाँ पे, यहाँ पे वन है, तो टू और वन का मिल रहा है, थ्री मिल जाएगा। तो two sine square alpha minus two sine alpha cos alpha minus plus, अब कुछ कॉमन लेंगे हम यहाँ पे, टू साइन अल्फा कॉमन आएगा, यहाँ पे sine alpha minus cos alpha, यहाँ पे कॉमन आएगा cos alpha sine alpha minus cos alpha.
फिर अब sine alpha cos alpha minus cos alpha आएगा एक बार, और इधर आ रहा होगा two sine alpha minus cos alpha equal to zero. तो एक बार इसको जीरो से इक्वेट कीजिए तो sine alpha equal to cos alpha आ जाएगा, और यहाँ से देखिए इसको करके दिखाते हैं हम, जब इसको जीरो के इक्वल करेंगे तो sine alpha equal to cos alpha, sine को उधर भेजते हैं नीचे में तो one equal to cos by sine आएगा यहाँ पे, मतलब कॉट अल्फा। तो कॉट अल्फा का एक वैल्यू तो वन आ रहा है, ठीक है, यहाँ से। और इस केस में अगर हम साइन को नीचे भेज रहे होंगे तो टू आएगा, तो एक वैल्यू वन और टू है, मतलब ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा, ठीक है, ट्वेंटी एट का। ट्वेंटी नाइन, वर्टिसेस ऑफ पैरेललोग्राम, बहुत फेमस क्वेश्चन, आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ाते वक्त बोले थे ये क्वेश्चन आने का चांस है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं बताइए, दोनों का दोनों डायगोनल्स का मिड पॉइंट को इक्वेट करते हैं, एक डायगोनल ए सी और दूसरा डायगोनल है बी डी। तो ए सी का one plus x by two, ठीक है, कॉमा दूसरा कोऑर्डिनेट क्या होगा two plus six divide by two, ये इक्वल टू होना चाहिए किसके, बी डी के, यानी four plus three, four plus three divide by two comma फिर y plus five divide by two. इसको इसको इक्वेट करेंगे, टू टू कटेगा, वन हो जाएगा माइनस हो जाएगा, तो फोर प्लस टू यानी सिक्स, एक्स का वैल्यू सिक्स आ रहा होगा, एक ही में एक्स का वैल्यू सिक्स है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। वाई सॉल्व करेंगे तो थ्री ही मिलेगा। चलिए ट्वेंटी नाइन ऐसे हो गया। आते हैं थर्टी पे, ये भी बहुत फेमस क्वेश्चन, क्वेश्चन देख के पहचानिए। सबसे पहले तो आप समझ रहे होंगे ये ट्रायंगल क्वेश्चन से चैप्टर है, सिमिलरिटी का कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगेगा। बताइए तो कौन सा दो ट्रायंगल सिमिलर होगा, तो आप बोलेंगे ट्रायंगल पहले ए बी सी लिख लेते हैं, सिमिलर होगा किसके, ये जो छोटा वाला ट्रायंगल है, छोटे वाले ट्रायंगल में भी ए है, बड़े वाले ट्रायंगल में भी ए है, तो यहाँ पे ए के लिए ए हो गया, ठीक है। फिर छोटा वाला ट्रायंगल का जो डी है वो बड़ा वाला ट्रायंगल का सी का इक्वल है, तो बड़ा वाला ट्रायंगल का सी के लिए यहाँ पे आ रहा होगा डी, तो बच गया कौन सा, ए डी हो गया, तो अब सी बच गया, तो यहाँ पे सी डालेंगे, ठीक है। ये दोनों सिमिलर है, तो सिमिलर है तो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो इक्वल होगा, यानी A B by A C. समझ रहे हैं ये कैसे लिख रहे हैं, इधर हम ए बी लिए तो इधर ए सी लिए, फिर अब लेंगे बी सी तो इधर लेंगे C D equal to B C by C D equal to तीसरा कौन सा लेंगे ए सी, इधर लेंगे ए डी।
अब आराम से देखिए क्या क्या चाहिए। ए सी दिया है आठ, अच्छा यहाँ से करते हैं ए बी, ए बी कितना है ए बी, अगर हम इसको एक्स मान लें, बी डी निकालना भी है हमें तो ये एक्स मान लेते हैं, तो थ्री प्लस एक्स हो गया ये बाई ए सी। ए सी कितना है क्वेश्चन में, आठ दिया है, equal to B C, B C इसका कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो इसको इग्नोर कीजिए। ए सी, ए सी यानी आठ और यहाँ पे है ए डी, ए डी कितना है थ्री। इसको सॉल्व कीजिए, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर और उधर थ्री थ्री ज़ा nine plus three x equal to sixty four, तो x equal to sixty four में से ये घटाइए फिफ्टी फाइव बाई थ्री, ठीक है, सी इसका आंसर हो रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं thirty one. The equation of the perpendicular bisector of the line segment joining points this one and this one. कितना अच्छा क्वेश्चन है ये, देखिए ये हम जब आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ा रहे थे तो आपको इन्फॉर्मेशन दिए थे कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर में वही पॉइंट होता है जो इस दोनों पॉइंट से इक्विडिस्टेंट पे हो, यानी अगर कोई पॉइंट एक्स कॉमा वाई इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे है तो ये पॉइंट जो है वो इक्विडिस्टेंट होगा दोनों पॉइंट से। याद है एनसीईआरटी में क्वेश्चन था, रिलेशन फाइंड आउट करना था, तो रिलेशन इसमें भी फाइंड आउट करना है, बस लैंग्वेज पलट गया है, ठीक है। तो देखिए ये पॉइंट जो है वो ए फोर कॉमा फाइव और B minus two comma three से इक्विडिस्टेंट है। तो हमें पता है यहाँ पे क्या होगा, फोर माइनस फाइव का हो, तो हमें पता है यहाँ पे क्या करना है, फोर माइनस एक्स का whole square plus five minus Y का होल स्क्वायर इक्वल टू होगा एक्स माइनस यानी प्लस टू का whole square plus Y minus three का होल स्क्वायर के, ठीक है। यहाँ से सॉल्व करेंगे, चलिए करते हैं, sixteen minus eight x plus x square ten y plus y square x square plus four x plus four plus y square minus six y plus nine. तो यहाँ पे x square y square x square y square cut जाएगा, ठीक है। और कुछ कट रहा है क्या नंबर्स में? नहीं कट रहा है। तो x एक साथ लाइए, माइनस एट एक्स इधर है फोर एक्स, तो माइनस ट्वेल्व एक्स, वाई का काम कीजिए माइनस टेन वाई यहाँ पे प्लस सिक्स, मतलब हो जाएगा minus four y equal to numbers में इधर फोर और नाइन हो गया थर्टीन, और इधर है, अ, sixteen plus twenty five forty one, forty one में से थर्टीन गया तो ट्वेंटी एट, ठीक है, और माइनस का ट्वेंटी एट वो बड़ा है वहाँ पे, माइनस कॉमन लेके काटते हैं और माइनस फोर कॉमन ले लेते हैं तो आएगा three x plus y equal to seven. कौन सा ऑप्शन है, three x plus y equal to seven, option number D इसका राइट आंसर है, ठीक है। माइनस सेवन इधर बुलाया गया है। चलिए आगे मूव कर जाए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे।
In the given figure D है मिड पॉइंट बी सी का, वैल्यू ऑफ ये बताइए, कॉट वाई क्या होता है, B by P, cot Y ये रहा, तो बेस क्या है A C by P, perpendicular क्या है बी सी, ये हो गया कॉट वाई का वैल्यू। फिर कॉट एक्स चाहिए ये वाला, इसका बेस कितना है ए सी ही है और परपेंडिकुलर कितना है सी डी है। ए सी ए सी कट गया, सुलझाएंगे तो आएगा C D by B C. अब यहाँ पे बोला है डी मिड पॉइंट है, डी मिड पॉइंट है यानी सी डी को सी डी ही रहने देते हैं और बी सी के जगह पे क्या लिख सकते हैं, टू सी डी लिख सकते हैं, ठीक है। तो वन बाई टू आंसर आ जाएगा इसका। थर्टी टू हो गया। Thirty three, smallest number by which this one should be multiplied so that its decimal expansion terminates after two decimal place. One by thirteen में क्या मल्टीप्लाई करेगी, डेसिमल एक्सपेंशन दो प्लेसेस तक हो, ठीक है। तो सबसे पहले तो ऐसे थर्टीन हटाना पड़ेगा, नीचे में टू और फाइव होना चाहिए, ठीक है। थर्टीन को हटाने के लिए ऊपर थर्टीन से काटेंगे हम यहाँ पे, और नीचे में टू डेसिमल एक्सपेंशन चाहिए तो हम हंड्रेड ले लेते हैं, ठीक है, दो पॉइंट आ जाएगा। तो थर्टीन बाई हंड्रेड इसका आंसर हो रहा है, ऑप्शन नंबर ए, समझे। थ्री लिखा रहता तो क्या होता है इसका answer, thirteen by thousand, one लिखा रहता तो थर्टीन बाई टेन, ठीक है। चलिए thirty four, sides A B and B E of a right triangle right angle at B are of length sixteen and eight centimetre respectively. तो ए बी सिक्सटीन दिया है, बी ई एट दिया है, राइट ट्रायंगल है बी पे। Length of the side of largest square F D G B, F D G B एक स्क्वायर है तो इसका लेंथ जो इंस्क्राइब है ट्रायंगल के अंदर, इसका लेंथ पूछा है, ठीक है। देखिए इसको कैसे करेंगे, सिमिलरिटी का कॉन्सेप्ट से करना पड़ेगा। अगर हम इसका लेंथ x माने, ये भी x हो जाएगा, ये भी x, ये भी x, स्क्वायर है, ठीक है। यहाँ पे हम दो ट्रायंगल लेंगे, एक छोटा सा ट्रायंगल ए एफ डी लेंगे और एक बड़ा वाला ट्रायंगल ए बी ई ले रहे होंगे, ठीक है। क्या दोनों ट्रायंगल सिमिलर है? तो आप बोलेंगे हाँ बिल्कुल सिमिलर है। कैसे? छोटे ट्रायंगल में भी ए, बड़े ट्रायंगल में भी ए, तो एक एंगल ये मिल गया, छोटा में ये नाइन्टी, बड़ा में ये नाइन्टी, ठीक है, एंगल एंगल से सिमिलर है। तो सिमिलर है इसका मतलब क्या हो सकता है अब इसके बाद? तो देखिए हम बोल सकते हैं कि छोटे वाले का ये साइड कितना होगा, ये साइड पूरा है सिक्सटीन, इतना दूर है x, तो सिक्सटीन माइनस एक्स, छोटे वाले का ये साइड बाई बड़े वाले का ये साइड कितना है सिक्सटीन है, इक्वल टू होगा छोटे वाले का ये साइड कितना है एक्स बाई बड़े वाले का ये साइड कितना है आठ। यहाँ से काटेंगे two, sixteen minus x equal to two x, यानी x equal to sixteen by three. Option number B हो रहा होगा इसका आंसर। समझे इसका लॉजिक क्या था करने का? चलिए Thirty five, point P divides the line segment joining R and S in the ratio K is to one. तो P का कोऑर्डिनेट क्या होगा बताइए? अगर ratio K is to one है तो हम क्या बताए हैं, k into nine यानी nine k minus one into one one by k plus one comma y coordinate होगा k into eight यानी eight k plus three into one three by k plus one. ये P का कोऑर्डिनेट मिल गया। इफ P lies on ये, P इस पे लाई करता है मतलब P का कोऑर्डिनेट इसको सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो x के जगह पे ये डालिए, x के जगह पे ये डालिए, y के जगह पे ये डालिए, सॉल्व कीजिए। तो x का जगह पे nine k minus one by k plus one minus y के जगह पे eight k plus three by k plus one plus two equal to zero. यहाँ पे एलसीएम लेते हैं के प्लस वन, तो nine k minus one minus eight k minus three plus two k plus one equal to zero. तो nine k minus eight k, k plus two k, तो आ गया three k, minus three minus one minus four और प्लस वन तो minus three equal to zero. तो के का वैल्यू आ रहा है यहाँ पे, कुछ गलती हुआ क्या, यहाँ पे टू होगा ना, चलिए तो ये टू से कितना हो गया, माइनस फोर और प्लस टू यानी माइनस टू, तो के का वैल्यू आ रहा होगा टू बाई थ्री। तो ऑप्शन नंबर ए हो रहा होगा इसका आंसर थर्टी फाइव का, ठीक है। Thirty six, in the figure given below, इस फिगर में ए बी सी डी एक स्क्वायर है जिसका साइड फोर्टीन सेंटीमीटर है। E F G H are mid point of सब साइड्स का, ठीक है, ये मिड पॉइंट है, ये भी मिड पॉइंट है, ये mid point, mid point. Area of shaded portion निकालना है। तो इस ट्रायंगल को आप दो पार्ट में डिवाइड कर दीजिए यहाँ से, ठीक है। तो एक सेमी सर्कल का एरिया निकालेंगे प्लस इसका एरिया निकालेंगे, ऐड कर देंगे। तो कैसे होगा देखिए, तो यहाँ पे इस सेमी सर्कल का एरिया निकालने के लिए हमें क्या चाहिए होगा, रेडियस चाहिए होगा। पूरा साइड कितना है, फोर्टीन है, मतलब यहाँ से यहाँ फोर्टीन है, तो यहाँ से यहाँ कितना होगा, उसका हाफ सेवन हो जाएगा। तो रेडियस जो है यहाँ से यहाँ तक सेवन होगा। एक बार इरेज करते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक सेवन होगा, ठीक है। तो इस सेमी सर्कल का एरिया निकाल सकते हैं, क्या आएगा, pi r square by two, r के जगह पे सेवन डाल देंगे, ठीक है। अब बात करते हैं इसका एरिया कैसे निकालें। तो देखिए ये आधा स्क्वायर का एरिया में से एक क्वाड्रेंट और एक क्वाड्रेंट यानी सेमी सर्कल का दो क्वाड्रेंट मिलकर सेमी सर्कल बनाता है, तो इस आधा स्क्वायर में से सेमी सर्कल माइनस कर दे तो ये मिल जाएगा, समझ रहे हैं। तो कैसे होगा देखिए, आधा स्क्वायर का एरिया कितना होगा, पूरा का एरिया कितना है, फोर्टीन इंटू फोर्टीन, चलिए कर ही देते हैं, fourteen into fourteen by two, ये हो गया आधा स्क्वायर का एरिया, में से माइनस कर देना है एक सेमी सर्कल का area pi r square by two, ठीक है। और ये, ये एरिया और ये एरिया को प्लस कर देना है, प्लस करेंगे तो ये और ये कट जाएगा, ठीक है। और ये टू सेवन जा और फोर्टीन सेवन जा नाइन्टी एट, यानी ऑप्शन नंबर सी हो रहा होगा आंसर। चलिए आगे मूव कर जाए थर्टी सेवन पे। Given below is a picture of Olympic rings made by taking five congruent circles of radius 1 centimeter each, intersecting in such a way that the chord formed by joining the point of intersection of two circle is also of length 1 centimeter. ये दिख रहा है दो सर्कल ऐसे मिलते हैं कि यहाँ पे जो कॉर्ड है ना, इस कॉर्ड का लेंथ भी कितना है, वन सेंटीमीटर है, ठीक है। चलिए total area of all the dotted regions, तो इन सब डॉटेड रीजन्स का एरिया फाइंड आउट करना है आपको। कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले हम अगर हम इस पूरे का एरिया निकाल लें तो सब तो सेम होगा, समझ रहे। चलिए एक लॉजिक तो आपने समझा। इसके बाद ये पूरा का एरिया निकालना थोड़ा मुश्किल है। हम क्या करेंगे, एक लाइन यहाँ पे जो कॉर्ड ड्रॉ किया हुआ है इसमें से ये जो नीचे का एरिया है, क्या बोलते हैं इसको, सेगमेंट बोलते हैं, ठीक है, इसका एरिया निकालेंगे। फिर उसको ऐसा कितना सेगमेंट है, एक दो, यहाँ पे भी कितना बनेगा, दो चार हो गया, पाँच छः सात आठ, आठ से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो इस सेगमेंट का एरिया निकालने का कोशिश किया जाए तो एक सर्कल ऐसा है, एक सर्कल ऐसा है, यहाँ पे एक सेगमेंट है जिसका लेंथ है वन, सेंटर है, रेडियस भी वन है, इसका रेडियस भी वन है। तो ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया जहाँ पे ये एंगल कितना होगा बताइए, सिक्सटी डिग्री। तो सेगमेंट यानी इसका एरिया जो होता है ना, वो क्या होता है, area of sector minus area of triangle. Area of sector कितना होता है, theta by three sixty pi r square minus area of equilateral triangle root three by four side square A square, ठीक है। तो ये मिल गया एक सेक्ट, एक सेगमेंट का एरिया। इस, ऐसा कितना सेगमेंट है, आठ है। चलिए तो ऑप्शन में तो एक ही में आठ दिख रहा है, लेकिन फिर भी हम लोग थोड़ा और आगे सॉल्व कर लेते हैं। एट थीटा है sixty by three sixty, pi रहने दीजिए, सवाल में पाई है ऑप्शन में, रेडियस है वन तो वन नहीं डालते, minus root three by four, side भी है वन, वन नहीं डालते, वन बाई सिक्स यानी pi by six minus root three by four ये रहा, और एट, ऑप्शन नंबर डी ही इसका आंसर है, ठीक है। अच्छा सवाल था। थर्टी एट, दो जीरो आपको दे दिया है इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का, तो दोनों जीरो पी और क्यू का वैल्यू निकालना है। तो सम ऑफ जीरोज यानी अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, माइनस बी बाई ए होता है।
और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज यानी अल्फा बीटा क्या होता है, सी बाई ए होता है, यहीं से सॉल्व हो जाएगा। तो two plus one by two minus five by P यानी five by two equal to minus five by P, P निकालेंगे यहाँ से minus two, two into one by two equal to C यानी इक्वल टू है यहाँ पे सी, सी मतलब आर, ए, ए मतलब पी, ये ये कट गया, तो one equal to R by P का वैल्यू अभी आया माइनस टू, तो आर भी आ रहा है माइनस टू, तो P equal to R equal to minus two, option B इसका आंसर। थर्टी नाइन, थक गए क्या आप लोग? थोड़ा सा और ध्यान रखिएगा, खत्म होने वाला है। सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कल इतना दिया है यानी two pi R equal to hundred. Side of a square inscribed in the circle, diagram बनाना पड़ेगा। एक सर्कल है, इसके अंदर एक स्क्वायर है, इंस्क्राइब्ड है, इसका साइड निकालना है स्क्वायर का, एक्स मान लेते हैं, यहाँ से इसका रेडियस पता करते हैं तो क्या आएगा फिफ्टी बाई पाई, ये डिस्टेंस हो गया फिफ्टी बाई पाई, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये भी फिफ्टी बाई पाई होगा, ठीक है। और ये स्क्वायर का डायगोनल बन गया, स्क्वायर का डायगोनल क्या होता है रूट टू ए, इसका वैल्यू है fifty by pi plus fifty by pi, यानी कितना है ये हंड्रेड बाई पाई, तो ए कितना आ जाएगा यहाँ से hundred by root two pi. Option में है, ऑप्शन ऐसा नहीं है तो रूट टू को सिंप्लीफाई कीजिए, root two by root two यानी ये टू फिफ्टी जा, तो fifty root two by pi, fifty root two by pi option number C आ रहा है, ठीक है। थर्टी नाइन का हो गया सी, आगे मूव किया जाए फोर्टी पे। Number of solutions of this one and this one, पहले इसको सिंपल बनाइए, थ्री का power x plus y equal to two forty three यानी थ्री का पावर फाइव है ये, तो एक्स प्लस वाई आ गया फाइव। फिर यहाँ पे थ्री का पावर फाइव का power x minus y equal to three का पावर वन, तो five x minus five y equal to one. यहाँ पे a one by a two निकाले तो one by five, b one by b two निकाले तो वन बाई माइनस फाइव, तो दोनों इक्वल नहीं है यानी यूनिक सॉल्यूशन होगा वन सॉल्यूशन, ठीक है। चलिए फोर्टी तो ख़त्म हो गया ये सेक्शन बी। सेक्शन सी पे आ जाते हैं, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें दस क्वेश्चन होंगे, कोई आठ करने हैं। चलिए case study one, the figure alongside shows a path of driver when she takes a jump from the driving board, clearly it is parabola. या पैराबोला शेप देख रहे हैं, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का बनता है ये।
फिर Annie was standing on a diving board, ठीक है, forty, forty eight feet above the water level, तो इनिशियल हाइट उसका 48 फीट था। सी टू का dive into the pool, her height in feet above the water level in any time t in seconds is given by the polynomial H T इतना। मतलब बोला जा रहा है कि कोई भी टाइम, फॉर एग्जांपल अगर t इक्वल टू वन, एक सेकंड बाद अगर उसका हाइट निकालना है तो t का वैल्यू इसमें 1 पुट कीजिए तो आपको हाइट मिल जाएगा कितना ऊंचाई पे थी वो। 2 सेकंड बाद अगर हाइट निकालना है तो यहाँ पे t का वैल्यू 2 पुट कर दीजिए, ठीक है। What is the value of k? तो हमें पता है जब t इक्वल टू जीरो होगा ना, जब समय जीरो था तो उसका हाइट कितना था, 48 था, यानी t का वैल्यू यहाँ पे 0 पुट कीजिए तो minus sixteen zero square plus eight zero plus k कितना होना चाहिए, 48 होना चाहिए। तो k का वैल्यू यहाँ पे आ रहा है 48, ऑप्शन नंबर सी होगा इसका आंसर। 42 में लिखा है कि at what time will she touch the water in the pool. पानी को टच कर रही है मतलब हाइट इक्वल टू 0 है, ठीक है। तो हाइट कितना है यहाँ पे, minus sixteen T square plus eight T, तो डालते हैं यहाँ पे minus sixteen T square plus eight T, T है यहाँ पे, फिर क्या है प्लस के, के यानी forty eight plus forty eight equal to zero. इसको यहाँ से, यहाँ से टी का वैल्यू सॉल्व करना है, ठीक है। तो 8 कॉमन ले लीजिए, तो माइनस एट कॉमन लेते हैं, तो क्या बचेगा ये two T square minus T minus six equal to zero, ऐसा कुछ मिलेगा। अब यहाँ से इसको सॉल्व करना है, सॉल्व करने आपको आता ही है, two T square minus four T plus three T minus six equal to zero, two T common लेंगे, T minus two plus three T minus two, तो यहाँ पे मिलेगा टी माइनस टू, यहाँ पे मिलेगा two T plus three equal to zero. इससे टी का नेगेटिव वैल्यू मिलेगा, इससे टी का वैल्यू मिलेगा 2, यानी 2 सेकेंड्स पे वो पानी को टच कर देगी। Number 43, Rita's height above the water level is given by another polynomial P T. Rita का जो हाइट है वो एक और पॉलिनोमियल से दिया जा रहा है पी टी से, जिसका 2 जीरो है इतना, वो पॉलिनोमियल ही फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो जीरो से पॉलिनोमियल कैसे निकालते हैं हमें पता है, K into T square minus sum of zeros into T plus product of zeros, ठीक है। तो K T square minus sum of zeros कितना है, माइनस वन प्लस टू यानी कितना आएगा plus one T, product of zeros minus two, ठीक है, इतना आ गया एच। अब यहाँ से हमें के का वैल्यू भी चाहिए क्योंकि ऑप्शन में के नहीं है, तो हमें पता है जब टाइम जीरो होता है तो हाइट कितना होता है, 48 होता है। तो 48 इक्वल टू के टाइम जीरो माइनस जीरो माइनस टू, यहाँ से के का वैल्यू आएगा माइनस ट्वेंटी फोर। तो इक्वेशन क्या मिलेगा, यहाँ पे डालिए माइनस ट्वेंटी फोर, तो minus twenty four T square plus twenty four T और कितना आ जाएगा प्लस फोर्टी एट, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है, डी इसका आ रहा होगा आंसर।
फोर्टी थ्री का डी है। चलिए फोर्टी फोर, ये भी उसी टाइप का क्वेश्चन है। Polynomial Q T with sum of zeros इतना दिया है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस भी दिया है, is modelling Anu's height in feet above the water at any time T. Q T, इस पॉलिनोमियल क्यू टी को निकालना है। तो क्यू टी क्या होगा, के ब्रैकेट में T square minus sum of zeros यानी वन टी, फिर प्लस प्रोडक्ट ऑफ जीरोज यानी माइनस सिक्स, ठीक है, ये हो गया। तो यहाँ पे भी हमें पता है ये भी हाइट को रिप्रेजेंट कर रहा है जो कि 48 होता है जब टी क्या होता है, जीरो होता है। यहाँ से के का वैल्यू आ रहा है सिक्स माइनस एट जा, तो इक्वेशन क्या हो जाएगा, इसमें डालेंगे minus eight T square plus eight T plus forty eight, यानी ऑप्शन नंबर सी हो रहा है इसका आंसर, ठीक है, 44 का सी है। 45, the zeros of the polynomial ये are negative of each other. Zeros negative है यानी जब सम ऑफ जीरोस करेंगे तो कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है, नेगेटिव कट जाता है। इसका मतलब माइनस बी बाई ए यानी minus K minus three by A यानी minus twelve equal to zero, तो के इक्वल टू थ्री आ जाएगा यहाँ पे। ऑप्शन नंबर ए हो रहा होगा आंसर। आगे मूव करें, ये और एक केस बेस्ड क्वेश्चन है, बहुत लंबा चौड़ा स्टेटमेंट है इसका। तो A hockey field is the playing surface for the game of hockey. Historically, the game was played on natural turf, यानी grass, but nowadays it is predominantly played on artificial turf. It is rectangular in shape, 100 yard by 60 yard. Goals consist of two upright posts placed equidistant from the entire center of the back line, joined at the top. कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा आपको भी। क्वेश्चन एक बार देख लेते हैं, फिर इसमें दिमाग लगाते हैं, ठीक है। The coordinates of the centroid of triangle E H J, कहाँ है ई, ये रहा ई, एच और जे। तो इस ट्रायंगल से बने हुए ट्रायंगल का सेंट्रॉयड निकालना है। तो सेंट्रॉयड का फॉर्मूला हम आपको बता रखे हैं, X one plus X two plus X three divided by three comma Y one plus Y two plus Y three divided by three, यही होता है। तो यहाँ पे ई एच जे का कोऑर्डिनेट चाहिए। ई का कोऑर्डिनेट क्या होगा, थोड़ा साफ कर लेते हैं। ई का कोऑर्डिनेट यहाँ पे देख के पता चल रहा है टू और वन। एच का बताइए तो माइनस टू और फोर, ठीक है, देख के लिख रहे हैं यहाँ से। और जे का बताइए तो minus two comma minus two. अब ऐड कीजिए तो minus two plus two minus two by three फिर यहाँ पे इस वाई कोऑर्डिनेट निकालते हैं, वाई वन कितना है, फोर वन और माइनस टू, तो four plus one minus two divide by three, इसको सॉल्व करते हैं। इधर आ गया माइनस टू बाई थ्री, इधर आ गया थ्री बाई थ्री यानी वन, तो minus two by three comma one, option number A होगा इसका आंसर। तो इतना लंबा चौड़ा लैंग्वेज का कोई काम नहीं पड़ा, सवाल देखते ही सॉल्व हो जाता है, ठीक है। फोर्टी सेवन भी कुछ इसी टाइप का है। If a player P needs to be at equal distance from A and G, P का डिस्टेंस ए जी से इक्वल है। कहाँ है ए, ये रहा ए और ये रहा जी, तो इन दोनों के बीच में आ रहा होगा P, such that A P G are straight line, ठीक है, यानी ए जी का एक ए जी एक स्ट्रेट लाइन है, उसका बीचों बीच पी है, पी मिड पॉइंट है बोल सकते हैं। कोऑर्डिनेट्स ऑफ पी बताना है, ठीक है। तो ए का कोऑर्डिनेट क्या है, थ्री कॉमा सिक्स, ग्राफ से देख के लिख रहे हैं। जी का कोऑर्डिनेट क्या है, तो आप बोलेंगे वन कॉमा माइनस थ्री। तो पी का बता दीजिए three plus one by two यानी टू, सिक्स माइनस थ्री यानी three by two, two comma three by two answer आना चाहिए सी, ठीक है। आगे मूव करें फोर्टी एट पे। Point on x axis, point on x axis किस फॉर्म में होता है, एक्स कॉमा जीरो, ठीक है। Equidistant from I and E, कहाँ है, ये रहा आई, ये रहा आई और ये रहा ई, तो इन दोनों से बराबर दूरी पर एक्स एक्सिस पे यहीं पे कहीं पे पॉइंट होगा, है कि नहीं। तो इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, तो देख के ही पता चल, देखिए वाई, वाई जीरो किस में है, एक इसमें है और एक इसमें है, ठीक है। ये दोनों में से कोई एक आंसर होने वाला है। और यहाँ पे देख के पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं ये कोऑर्डिनेट, ये जो कोऑर्डिनेट है ये फर्स्ट कोऑर्डिनेट मतलब पॉजिटिव साइड में है, ठीक है। तो इन दोनों में से पॉजिटिव वैल्यू इसका है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। ऐसे भी आंसर दे सकते हैं या फिर आप नॉर्मल मेथड से कर सकते हैं, इक्विडिस्टेंस का फॉर्मूला लगाइए, डिस्टेंस फॉर्मूला, और वहाँ से सॉल्व कर लीजिए। Question number 49, what are the coordinates of the position of a player Q such that his distance from K is twice his distance from E and K Q E are collinear. एक पॉइंट यहाँ पे है K, एक पॉइंट है यहाँ पे E, ठीक है, और इसी लाइन पे K और E के लाइन पे कहीं पे पॉइंट है Q, ठीक है, और Q बोला गया है कि K से दोगुनी दूरी पर है E के मुकाबले, मतलब K Q is to Q E two is to one दिया है। ये लैंग्वेज पढ़ के समझना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको Q का कोऑर्डिनेट निकालना है, तो E का कोऑर्डिनेट क्या है बताइए, तो आप बोलेंगे टू कॉमा वन। K का कोऑर्डिनेट हो गया माइनस फोर कॉमा वन, ठीक है। तो Q निकालना है, लगाते हैं section formula, two into two plus यहाँ पे आएगा माइनस वन इंटू फोर, तो माइनस फोर बाई अब बाई जो भी हो, यहाँ पे देखिए आप फोर माइनस फोर जीरो आ रहा है, यानी फर्स्ट कोऑर्डिनेट जीरो होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो रहा है, ठीक है। चलिए आगे मूव करें फिफ्टी पे। Number fifty, last question, the point on Y axis equidistant from B and C. ये रहा बी, ये रहा सी, ठीक है, ये बी और ये सी, बी और सी से बराबर दूरी पे वाई एक्सिस पे कौन सा पॉइंट होगा? तो वाई एक्सिस पे कोई भी पॉइंट किस रूप में होता है, जीरो कॉमा वाई के रूप में होता है, ठीक है, यानी बी और डी में से कोई एक आंसर होने वाला है। अब यहाँ पे दिख रहा है कि ये पॉजिटिव साइड में है तो ये वाला आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये नेगेटिव तो होगा नहीं। नेगेटिव साइड में लेंगे तो देखिए ये दूरी और ये दूरी क्या देख के इक्विडिस्टेंट लग रहा है, नहीं लग रहा है ना, जरूर ये पॉजिटिव साइड में होगा, ये दूरी देख के लग रहा है इक्विडिस्टेंट जैसा, ठीक है। एक तरीका तो ये है, नहीं तो आप डिटेल मेथड से भी कर सकते हैं कि let the point be zero comma Y, B का कोऑर्डिनेट लिखिए कितना होगा फोर कॉमा थ्री, सी का कोऑर्डिनेट लिखिए कितना होगा four comma minus one, distance formula लगा दीजिए और सॉल्व कीजिए, वहाँ से सॉल्व हो जाएगा ये, ठीक है। तो बस यही है फिफ्टी क्वेश्चंस। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा और आपने खुद से भी कई सारे क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे, ठीक है। और क्वेश्चन का लेवल देख के आपको ये तो समझ में आ ही गया होगा कि इतना भी हलवा नहीं होने वाला है Term 1, आपको अच्छा खासा मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए फिर इसी नोट के साथ वीडियो एंड करते हैं और अच्छा सा प्रैक्टिस कीजिए, एकदम ही टाइम वेस्ट मत कीजिए, सभी सब्जेक्ट पर अच्छे से फोकस कीजिए। अच्छा लगा वीडियो तो जरूर एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.